हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हमारे तंदbersक्राइब कर दो जोनशर आए Kin करें पिझे कर दो बहुर औरेश कर दूज संदियन क्वाने, क्वाने, क्वाने वा, सामने आओ. क्वाने, क्वाने आट को. क्वाने, क्वाने आप? मैनम, मैनम, क्या है? कर दो कर दो पापर, एह billions कर दो उ पापरे, ये ये तीन माहले पर गए कॉन हो तुम, यार कीव हो ये आवाज क्यों आरहे है बोलो ये आध्ये क्यों चिला रहा, दीखो को तू ढ क्यों ढ देखो तूरो, आगे मत अना और ये आवाज तू येसे आरहे है कौन हो तुम बता मुझे, कौन हो, क्या हो लोज में नी शोर कैसा है, यह तींसो तींसे आवा जा रही है, इसे तुम्हें पूरो आखे बता ना, फूनम और अजे रहते हैं, लगता है अंदर कुछ हुआ है, पीच आटो, पीच आटो, देख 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 जलके, क मैं अभी लेकर आता हूँ, पूनम, साहब, साहब बेवाजा खोलो साहब, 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 पूनम, साहब, यह वोई औरत है, यह सुने सोब पर आई है, जा बाद कर रहे हैं, यह यह वह, अलगता है, किसे हीए, ओ गोर्ड, क्या हो रहा है, मैं देखता हूँ, एक मिट, खोल, खोल, साहब, यह उसे ने किया, पका उसे ने किया है, यह लेकिन, कि यह आर्मी है, है कोण, और पूनम और अजे, वो को है, अजे, पूनम, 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 अजे, पूनम, साहब, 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 मैं साहब, साहब, यह यह वही है, जो सीडियों से चड़ कर आई थी, जाखु से वार किया है, कौन है यह आदमी, प्रेशन देओ तुम, नहीं साहब, पहले तो कभी इस इस बिल्डिंग में देखा नहीं, पता नहीं कौन है, साहब, मैंने इस बिल्डिंग में इसको किसी के हाँ आते जाते नहीं देखा, और पका सर, यह बहर का ही आदमी था, करकिस का ही है, सर, इस घर में में रहता हूँ, यह मेरा फ्लैट है, यह मेरी वाइफ पूनम, और यह मेड़ पुषपा, परसी जब यह हुआ तब तुम लोग कहा थे, हम शाहर से बार घूमने के लिए गय हुए थे, आपके फ्लैट में एक अजनभी गुषता है, और उसका सुडियो से उपर आई, और फिर इस फ्लैट में गुजगई साब, क्या, तुमारा मतलब है, पेंटिंग में यह जो यह औरत की तस्वीर बनी है, इसने पून की है, हाँ साब, इसीने, इसीने साब, और इसी के हाथ में हमने चाहू भी देखा है साब, क्या बात कर रहो हो, यह औरत गर से बार कैसे ही जा सकती है अंदर आने के बात, वही तो सोचकर हम भी परिशाने साब, लेकिन साब, यह जो आदमी है ना, यह इसकी आवाज आ रहे थी, यह बहुँ चिला रहा था, और सर, जैसे हम लोग अंदर आये, वो औरत तहीं गायव हो गई, अरे, बंद जोग सही कह रहे हैं सर, हमने चेक किया है, यहां से बाहर जाने का और कुई रस्ता नहीं है, सर किटकी बर भी लोही की मजबूछ जाली लगी, यहां से भी बाहर ने जा सकता, सर, यह देखिए, हाथ पे निशान है, जैसे किसी चित से घिसे या रगडे गए हो, और सर, सर, यह हाथों पे जो निशान है, शायद रसी से चड़ने से हुए हूँ, हो सकता है, किसी न किसी रास्ते से तो यह आदमी इस बिल्लिंग के अंदर आया, पुरी बिल्लिंग चेक करो, दर्वाजा खुला है? यह तो तूटा हुआ है, फोस्ट एंट्री है, हाँ, यह जो तूवाजा जआ सियां, होसरे से जो भी के बिल्लिंगом है, जडी हाँ, तूब हैचा कमें से जोस्ते से बिल्लिंग भी के कि सस्ता हो और्ब मुः। अबिजीद ये देखो ये पाइप देखो अबिजीद जरूर इसी पाइप से वो उपर आया है टेरिस पर सामने CCTV कैमेरा लगे है ना उनसे बचने के लिए इस पाइप से चड़के आया वहाँ चाथ का दर्वाजा तोड़ा और फ्लैट के अंदर चला गिया आप मगर सर इतनी रात को अगाने क्या गया था अब ना फून कर्वाने जाए नाइप फॉक्त नाइप फॉक्त अएप नाइप दाइनमर्ट अभीजेट दाइनमर्ट अचर्ण ऑगार अज़केश किसे उन्से पाइए अवेद ये आप पार्ण्ख संभाल के लिए ये सालंक कि बास ताइनमाइट लेकर आता है बिल्डिंग में चुपकर बैठे और आथ को आधी रात को फ्लैट के अंदर गुस्ता है पर उसी फ्लैट के अंदर उसी का खूल भी होता है इस सारा चक्कर क्या है दाइनमाइट उसका खूल बहुत बड़ी करबड़े है अपिशीर बहुत बड़ी करबड़े है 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 अधरिगा सजुल आश आपने भिजवाई थी उस पर चाकू का बस एक ही बार किया गया बिल्कुल तेज और सटीक जिससे तुरंत उसकी मौथ हो गई अच्छा और और क्या पता चला और उसके एक पैर पर गुटनों के जरा सा उपर जलने की निशान भी जिसका इलाज भी उसने करवाया थ है त्हरीक थारीक अभ आजने का बता चला है जा आप जानते है कि हर डाइनामाइट की कपासिटी अद लग लग होती है और इतनी कन्टीवाला डाइनामाइट जए अधा तर कंस्त्रक्शन कंपनीबवाले इस्थमाल करते हैं पुरानी इतना पावरफूल डाइनमाइट कोई ऐसी चीज तो नहीं जो बजार में गए और खरीद ली अजर इसके लिए तो कापी सारी पर्मिशन और पेपरफस की जुरुषब पढ़ती है वही तो सब तो हो सत्ताए सादमे के पाद जो डायमाइट था वो सक्कुषिन कंबणी से चुरायँ आउव सताए और ऐसी कंपणी भी गिनी चुनी होगी पता लगाना पड़े का दया कॉन सी कंपनी जो इस तरह का डायमाइट इस्तेमाल करती है अरभीशीत स्वाब इस हजे और कुनम से पता लगाओ, कि वो पेंटिंग वाली आउरत है ना, वो पेंटिंग कहां से खरीदी है? सर्ब, दो कंस्ट्रक्शन कंपनी से तो कुछ पता नहीं चला है देखते हैं, इस बचेवे बिल्डिंग में कुछ न कुछ जरूर मिलेगा, चलो यहां के मैनेजर से मिलते हैं सब्सक्राइब देखो, वहां पर प्लास्टर हो जाए तो फिर दो आद्मी को उपर बेस देना, वहां पर… स्क्यूज मी? यह सर, आप इस साइट के मैनेजर? जी सर, अमलोग CID से, CID? यह देखी, दाइनामाइट? जी हाँ, दाइनामाइट, आप यह दाइनामाइट का बिल्डिंग गिदाने के लिए इस्तामाल करते हैं, ना? हाँ, ऐसे यह दाइनामाइट हम हमारी पुरानी बिल्डिंग गिराने में ही इस्तामाल करते हैं, तो आप लोग रखते हैं यह दाइनामाइट? जी हाँ, तो इसकी सिफ्टी और सेक्यूरिटी के लिए क्या इंतरदाम करते हो? सर्व, काफी सेफ जगह पर रखते हैं, वहाँ हर कोई नहीं जा सकता जब दिखाएंगे कहा रखते हैं, हाँ, आएए, इस तरफ सामने, इस तरफ आएए सर, इस तरफ आएए, यह देखिए, यह रहे है डाइनमाइट्स, और यह रहा उसका सारा हिसाब किताब पंकर्टी, जब बॉक्सेश चेक करो सर, हमारे पास सारे पेपर्स है, सर, हमारे पास यह सारे डाइनमाइट्स काफी सेफ है सर, चे बॉक्सेश है, चे यहाँ, आपके रिजिस्टर में तो बता रहे हैं कि, सारे बॉक्सेश है, चे कर से, नहीं, यहाँ तो सारे बॉक्सेश होने चाहिए, पर, तो एक एक है यही कही होगा, सर, यही कही होगा सर लगते है, डाइनमाइट आपी ने यही से चुरा है क्यों। कहा गए पॉक्स? कौन-kovन आसता इद है, कौन अथारे इधाल्य था pueblo सब को बनो यहाँ कुमारे साइट के स्टोर रूम में डाइनमाइट के साथ बॉक्स इस ते, साथ बॉक्स इस, उसमें से एक बॉक्स गायब है, डाइनमाइट का एक बॉक्स गायब है, किसने गायब किया वो बॉक्स, किसने गायब किया, सच सच बताओ, तुम, क्या जानते हो, कुछ नहीं जानते हो, कुछ नहीं जानते हो, तो फिर मुंडी नीचे क्यों? बताओ जल्ले! तब उसने मुझे पैसे का लालच दिया था अच्छा लेकिन मैं इने मना कर दिया था ते देख याद भी था हो? नहीं सर, वो एक औरत थी क्या? औरत? हाँ सर, औरत थी वो मुझे लाक रुपे देकर डाइनमाइट नेना चाती थी मुझे फिर? सर, मैंने मना कर दिया सत्यवादी जो ठेरे तुम तुमने मना कर दिया फिर भी बॉक्स गायब है तुमने पैसे नहीं लिये तो बॉक्स गायब है जोड बोल रहे हो तुम नहीं सर, वो पैसे मैंने नहीं लिये सर, वो सारे पैसे पांसो और हजार के नोट में थे, मैंने मना कर दिया सर, हाँ सर, लेकिन जब सुबा आया यहां, तो देखा कि डैनमाइट के एक बॉक्स गाइब था, अच्छा, तुमने पैसे नहीं लिये, तो उसने वो बॉक्स चु सर, यही वो दुकान है, जहां से आजय और पुनम ने वो पैंटिंग खरी दी थी, आये, यहां आपको मिलेगी दुनिया की सबसे खास, उंदा और अनों की खिस्म की कला करती हैं, देखे, हम लोग यहां पे कुछ खरीदने नहीं आएं, कुछ जानने आएं, हम लोग C.I.D पुछ आज करनी से एक ओरत के बारे में कुछ पुछ ताज करनी आप से अवरत? यह है वो और खून हो गया है, उसी सेसले में इस ओरत से कुछ पुछ ताज करनी है, और इस और यह चिछ प्हुरत की पेंटिंग आपी की दुकान से बेची गीए, पथा था, कुछ ना अपको बता था आप जानते हैं इस अउरत को का मिलेगी है देखे साब वो यहां नहीं मिलेगी है वो मर चुकी है मर चुकी है जी मर चुकी है पचास साल पहले या? पचास साल पहले? जी, इसका नाम माली नहीं है और ये रजवारी खांदान की मगर शादी की दिन ही उसका खून हो गया रहा है खून? किसने किया था खून? वो अभी तक पता नहीं चला लेकिन अभी जो खून हुआ है वहां पे लोगों ने इस आउरत को देखा है सर, इस तस्वीर में उसकी आत्मा है और अभी भी वो अपना बदला लेने के लिए बराबर आती रहती है तो मुझे ऐसा लगता है कि वहां जो लोगों ने देखा है वो शायद उसकी आत्मा होगी सर, आत्मा? पता नहीं वो कौन सा मनुज दिन था जिद दिन मैंने वो तस्वीर खरीद दी तो अच्छा हुआ कि वो अजय जी और पूनम जी आई और उन्होंने वो खरीद लिया मैंने उनको सस्ते में दिया और मेरी जान छूटी सरुसे ठीक है अजा लगता है किसी ने इस मालनी के बारे में पता-किया और उसके चेरे का स्तमाल करके अपना मकसद पूरा कर रहा है इस बेंटिंग को फिर से चेक दना पड़ेगा तुम जा जरह वो ईस बेंटिंग को लेकर आँ जा आँ आरे, दो मिनिट के लिए एक शांदी से बैट जाएए, प्लीज, आरे, आपको जो भी बोलना है, ना, वन बाइवन बोलिया, प्लीज, बैठे, बैठे, बोलिए देखें सेक्रेटी साब, वाच्में के होते हैं, कोया के बिल्डिंग में खून कर जाता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, और मैं तो जादे तर रात में फ्लाइट्स पर जाती हूँ, अगर यही सब चलता रहा तो मेरे लिए तो मुश्किल हो जाएगी हमने तो अपने जान पर खेल कर उसका पीछा किया था, देखो, मुझे ऐसा लगता है कि सबसे पहले हमें हमारी बिल्डिंग में सीक्यूरिटी टाइट करनी होगी, क्योंकि कहीं पे भी कुछ भी हो सकता है, अजे जी, मेरी मानिये तो सबसे पहले आप उस पेंटिंग को अ में नहीं रह सकती, हे भगवान, इनका तो दिमाग खराब हो चुका है, excuse me, मुझे भी कल जल्दी जाना है, मैं जारी हूं सोने के लिए, क्या मैडम, आप भी हमारा नाम लगा रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं आप, ओफिसर आप, इस वक्त, जिहां, दर असल मैं उस पेंटिं को लेने आया हूं, यह क्या हो रहे, ओ, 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 क्या करूँ, वाच में, कोई है, समबडी हेल्प मी, हमें उस प्रेंटिंग की से कुछ पुछताश करनी है, मेरा मतलब है कुछ टेस्ट करने, हाँ, सर, उस मनुस पेंटिंग को लेकर ही जाए आप, अरे, आप उदासमत हो यह, आपकी प्यारी पेंटिंग का काम खतम होती ही, मैं आपको वापस कर दूँगा, ठीक है सर, आप आईए मेरे साथ, मैं बताता हूं आपको, हुचाँ आपको, उस मेरे साथ, मने विचुचाँ करने ही यह, मैं अँखा बुच्छाँ किसख है, और वाज यहां से आई ए, मैं हुना, द्रौत धाना, अरे, टारीए मन, मैं ढ़ stipendते है, आपको अए, मैं ढाइए मेगना, मेगना क्या हुआ तुमे, मेगना, मेगना, तुम ठीक तो हो ना? वो आई थी, उसके हाथ में चाकू था, वो मुझे मार डालेगी देखा, वो पेंडी के लिए वापस है याजे, तु उस पेंडी को फेक दे, फेक दे उसे हाँ, हाँ, लेकिन गई कहाँ? अरे, हम सब तो स्वीडियों से उपर आयते हैं, फिर वो जा कहा सकती है, कहीं वह अंदर तो नहीं है, चोड़ो लो वो मुझे प्लंदिंख रदेगां शुकिया! मुझे! अरुकार! अरुकार! हाँ, रुकार! अरुकार! हाँ लो, हाँ ए यह देखे हैं क्या ऑठ थो वापस आंगई अभी तो यह थी नहीं यह अपना शिकार ढूरने के लिए पर आप में रहे तिये यह यह एचे लिए यह अत्मा है अमें शही जरा शान्त हो जाएंगे कि यहां पे कोई है जो साजिश रचने की कोशिश कर रहा है यह हमें मार डालेगी सर्व कमाल करते हैं आप लोग यह और पेंटिंग में से गायब हो गई और वापस से लिगई ऐसे कैसे हो सकता है तुम दर अचुप रहा हो गया है सर वाच्पन सच बोल रहा है इस और यह आप में से कोई होगा तो कि इन में से कोई केसे हो सकता है इसका मतलब साफ है कि कोई इनके अलावा है इस बिल्लिंग में छुक्के बैठा हुआ है Sir, एक बात बूचूँ. पचास साल पहले मरी हुई औरत, वापस केसे आ सकती है? अरे यार, यही तुम्हें आप लोगों को समझाने की कोशिच कर रहा हूँ कि पचास साल पहले मरी हुई औरत वापस नहीं आ सकती है. कोई है जो आपनोंगे दिमाग के साथ खेल के जाए अरे साथ दिमाग दोका दे सकता है लेकिन आखे नहीं हमने तो अकन तुम जरत शुप रहोगे है हां वेटी इसका मतलब साफ है ये पेंटिंग फेक है जूटी है जूटी पेंटिंग हां एक्सपेक्टेस करके बता देगा कि पेंटिंग पचास साल पुरानी है या पांच दिन पुरानी हां क्या पता शला वेल एक बात तो कंफर्म है ये पेंटिंग असली है आपको पुरा है की में पेंटिंग असली है जी बिलकुल ये कैन वासरी फ्रेम की लकडिया बहुत पुरानी है अरी कैन वास करीब-करीक पचास साल पुराना है मैं आठ एक्सपर्ट हूं और आप लोग मेरी बात के अकेंट कर सकते हैं लेकिन इस पेंटिंग में आउरत गायप करसे हो सकती है और बात में वापस इसी पेंटिंग में दिखाए जाने लगती एक बात बताओ ये पेंटिंग और किस-किस के बात रही है दर असल ये पेंटिंग दो साल पेला ओक्शन में खरीदी इस ने थी यह पेंटिंग? जिसने भी खरी दियो मेरे पास रेकॉर्ड में उसका नाम ज़रूर होगा एक मिटसा यह रहा किसी विकास कुमार नाम के शक्स ने यह पेंटिंग खरी दी है यह है उसकी डिटेल्स यह तो वही है इसकी लाश हमें फ्लैट में मिली विकास कुमार को किसी खून के इल साम में जेल भी हुई है यह जेल में था तो फ्लैट में कैसे पहुचा? जेल से भागकर अजे के घर गया होगा शायद यह पेंटिंग लेने के लिए अब ऐसी क्या खास बाती इस पेंटिंग में जो विकास जेल से भागकर अजे की घर में रुषता है और फिर वही उसका खून भी होता है जी सर यह तो विकास है खून किया था इसने और कुछ टाइम पहले इसी जेल हॉस्पिटल में था लेकिन लेकिन क्या लेकिन कुछ समय पहले इस हॉस्पिटल के एक हिस्से में आग लग गई थी काफी अफ्रात अफ्री और भगदर मच गई थी उसी का फाइदा उठाकर विकास यहां से भाग गया तिरफ अकेला बही था जो यहां से भागा था उसके शरीर पर जलने के निशान तो मिलेते हैं यहां से बागते समझ जल गया होगा इसे पैचानते हैं कभी यहां पर विकासे मिलने आई होई यह तो यह हॉस्पिटल के स्टाफ नहीं तो नहीं इस्वा कहा है यह उपर की मंदिल पर छे ले दिखाईगे यह नहीं वो अरे रे बाद में भाग ले ना पहले हमसे तो मिल लो चलाओ तुमीने विकास की मदद कीती ना जेल से भागने में हां वो विकास अपनी पेंटिंग को ले करके बहुत ज्यादा परेशान था जैसे उसको पता चला कि उसके घरवलों ने वो पेंटिंग बेच दी है वो बहुत ज्यादा गुसे में आ गया बस उसे वो पेंटिंग हर हालत में चाहिए थी विकास ना किसी औरत का भी जिकर कर रहा था उसकी तलाश में था वो तुमुझे नहीं पता लेकिन उसके बातों से ऐसा लग रहा था जैसे उन दोनों के बीच में काफी गहरा रिष्टा हो अब ये कौन है दुसरी औरत विकास के एक और साथी उसके बारे में तो कुई कास कोई जान पचान वाला ही बता सकता और हाँ सर उस पेंटिंग में न कोई तो चाबी चिप्यूई थी जिस चाबी को वो किसी भी हालत में पाना चाहता था और तुमने वो डाइनामाइट की चुरा है विकास ने बोला कि वो डाइनामाइट लेकर के आओ और मैंने कर दिया अब ये चाबी का क्या चक्कर है क अब.. सरब.. आपको इस पेंटिंग में से चाबी क्यों नहीं मिली ये बात मुझे पता चल गई है क्यों.. क्यों नहीं मिली चाबी एक मेनिट पता क्यों क्योंकि यह पेंटिंग नकली है क्या पेंटिंग नकली है तरिकाउज एक्सपर्ट ने सारे टेस्स करने के बाद बताया कि यह कैनवस यह पेंटिंग पचास साल पुरा दी है हां सर यह कैन्वस तो पचास साल पुरान ही है लीकिन यह पेंटिंग बिल्कुल पुरान ही नहीं है खुनी ने बड़े होश्यारी से पेंटिंग बनाई है तो किसी को पता ही ना चले कि इनकली है और वो कैसे ? सर इस पेंटिंग में किये गए रंगों के इस्तमाल से मैंने इन रंगों को टेस्ट किया तो इसमें मुझे कुछ खास तरह के केमिकल्स मिलें कैसे कैमिकल्स जादा तर इन कैमिकल्स का इस्तुमाल रंगों में किया जाता है ताकि वो रंग या पेंटिंग्स पुरानी लगे लेकिन खास बात तो ये है कि पिछले 10 साल से ये कैमिकल्स इस्तुमाल में लाया जा रहा है इससे पहले तो ये कैमिकल्स बनी नहीं थे मतलब आपका यह कहना इक यह पेंटिंग पचासाल पुरानी नहीं है? नहीं, पेंटिंग्स नहीं, कैनवस है पचासाल पुराना Kamvas अआए यह ऍरना पड़ेगा यह पचासाल पुराना Kamvas लीए, कहां से होगा? एर दो और भन संदें, कुछ एपिकि नहीं है कि हमने यहां पे रखा या साव बुूरानी पुरानी इसारी पुरानी स्ट गुश्च प्रानी या कुछ उसे भी ज्यएदा पुरानीays इह जैडानी सराइ सारे डिचारी पुरानी इज में एजगते सर यह सारी पचासाल पुरानी पेंठिंग्स है पर Orthodox ड़िब that वह इसी ने पचास साल पुरानी पेंटिंग चुराई उसके ऑपर मालनी की नखली पेंटिंग बनाई और असनी पेंटिंग से बदल दे हुआ कौन इस फिर्श न था यहां तुम्हारी स्टोर रूम में सर यहां तो मैं और मेरा स्टाफ और कोई आई नहीं सकता यहां तक कौन-कौन स्टार्में, उनकी कोई डिटेल्स है? जी सर, अभी लाके देता हूं ये लीजे सर, इसमें सारे डिटेल्स है पुष्पा? ये तो हजे की मेड है सर कि मेरी वाइपूनम और ये मेड पुष्पा ये है का करती है? ये हमारे याँ साफसफा है का काम करती है चा... तो पुष्पा ने अच्छी तरह से की आसाफसफाई अभीजेत, ये पुष्पा ज़रूर ऊस बिल्डिंग में किसी के लिए तो काम करती है हाँ पुरी बिल्डिंग में कोई भी कहीं भी नहीं दिख रहा है सर सब गया में लगता है बाग गया सर सर नौक्रानी का भी फोन बंद आ रहा है हम उसकी लोकेशन डूंडी की कोशिश कर रहे है बिल्डिंग का एक एक फ्लाट चेक कर लिया सर सब पे ताला लगा हुआ है आज मी तो छोड़िया सर पूरी बिल्डिंग में चिडिया भी नहीं ह सब बागे हमने बेस्मेंट चेक नहीं किया है तो चेक करते है पूरी चलो कि इतना बड़ा गट्या बिल्डिंग के नीचे गट्टा यहां से कुछ ले जाने के लिए किया गट्टा लगता तो ऐसे ही है लगता इस बिल्डिंग के अंदर जो माल चुपाया था यहीं से नि वो डाइनमाइड नर्स से विकास ने इसी लिए बोला चुडाने के लिए ताकि यहां बेतना बड़ा गड़ा कर सके पहले पेंटिंग के पीछे से वो चाबी चुराई और अब लूट कमाल लेके निकल गया है लूट कमाल रखा होगा किसी तीजोरी लोकर में वही तीजो Willis एकठी Sir विकास से जो औरत जेल में मिलने आती थी उसकादा याशिका है याशिका Sir याशिका विकास की वकील थी और जेल जाने से पहले तक दोनों की बीच काफी गेहरा रिष्पा पर तो विकास ने इस लूट के बारे में याशिका को ज़रूर बताया होगा सर कुछ दिन पहले एक रोड आक्सिडेंट हुआ था और उसके बाद वो कॉमा में चली गए थे सर के ऐसे थे ने कि विकास का सेक्रेट याशिका से जानने के बाद इस खुनी ने जानबूच के उसका एक्सिडेंट करवा दिया रास्ते से हड़ाने के लिए हाँ लगता तो ऐसे ही है यह खुनी अपने आपको बड़ा चालाख समझता है और उसे पता नहीं अब हम कौन सी चाल चलेंगे कुछ नहीं था तुम्हारी उस बिल्डिंग में ना कोई और और ना कोई आत्मा वो तो तुम सब को उस बिल्डिंग से बगाने की चाल थी और यह चाल थी विकास की विकास वो आदमी जिसकी लाश हमें हजे के फ्लैट में से मिली विकास बख वह ही लिन आयाई था क्या स grilled हमें तो इसमरों में उसमें कुछ भी नहीं पधा उसके बारे में कि सिग नहीं पधा था सवाई खूनी के उसने बहां उसमल कर दिया और लूट का माल वहां से लेके चला और खुणूञ। लूट का माल पाने के लिए खुणी ने विकास को मारा और फिर याशिका को मारने की कोशकी की पर एक्सिडेंण में याशिका मरी नहीं को महा में चली गई और अब याशिका कोमा से बाहर आई है और अब याशिका खुद खूनी का नाम बताएगी इसलिए हमने उसे यहां बुलाया है पंकच याशिका को लेकर आओ याशिका ने खूनी का नाम बता दिया है खूनी है कोई मेरे पास नहीं अनीताजी अफ क्या कर रहे हैं अनीताजी अब क्या कर रही है अनीताजी अनीताजी मेरेs आऊचा चलू चल्डो मेरे साथ कोई आगे नी आएगा ये अन से घोली मर्दूगी मेरे पीए आट figure out this को आनीताजी हमे तो पहले से शक्ता तुम पर पस गई ना हमारी चाल में तुम्हें कया लगा मुरदे को जिन्दा करके खेल खेलना सिफ तुम्हें है सिर्फ नाम जानकर क्या करोगे और कुछ नहीं जानते हो तुम लोग हाँ हमें कुछ नहीं पतत लेकिं आगे का सच भी तुम हमें बताऊगी याशिका एक रेस्ट्रो में अपने किसी दोस्त के साथ थी और उस वक्त मैं भी उनके साथ थी और तब ही मैंने उनकी सारी बाते सुन ली क्या? क्या सुन लिया तुमने? याशिका विकास की लॉयर थी और विकास ने उसे बताया कि उसने कहीं से हीरे चुराएं जो बीस करोड के थे और इस बारे में विकास ने किसी को नहीं बताया था और वो हीरे उसने बिल्डिंग के बेस्मेंट में चुपा दिये थे, है न? हाँ, और जिस जिस बॉक्स में उसने वो हीरे रखे थे याशिका खुद अपने उस दोस्त के साथ मिलकर वो हीरे चुराने की प्लाइनिंग कर रही थी मगर तुमने सब कुछ सुन लिया था तो तुमने सोचा क्यों ना वो हीरे मैं खोदी लपेट लूँ इसलिए तुमने याशिका को मार गिया यहाँ और फिर मैं उस बिल्डिंग में पहुच गए और वो वो पेंटिंग ढूंडी पर उस बिल्डिंग के बेस्मेंट से वो हीरे चुराने से पहले वहाँ की सारे लोगों को वहाँ से निकालना ज़रूरी था और इसके लिए तुमने नाटक रचा, पेंटिंग वाली आउरत की आत्मा का नाटक, जिससे डर के बिल्डिंग के सारे लोग भाग गए सब कुछ सही चल रहा था, पर इसी बीच में, इसी बीच में विकास जेल से भागने में काम्याब हो गया और मैं जानती थी, कि वो अपने हीरे लेड़े और उस पेंटिंग के लिए ज़रूर आपस आएगा और फिर औरत की आत्मा बन कर, तुने विकास का भी खून किया, और पेंटिंग भी चुरानी लोगों को डराने के लिए, मालिनी जैसे दिखने वाले एक अक्ट्रिस को पैसे देकर मैंने सारा काम करवाया और वो अक्ट्रिस भी मेरे ही फ्लैट में रहती थी, इसलिए कभी किसी को पता ही नहीं चला कि, कि वो गायब कैसे हो जाती थी जब हम लोग वहां बिल्डिंग में पहुचे हैं, तुम उससे पहले वहां पे पहुच गई और वहां से वो पेंटिंग जिसमें चावी ते उसे निकाल दिया और वहां पे वो पेंटिंग रख दी, जिसमें चा को फिट किया गया था हाँ और तब ही जब जब विकास ने उस पेंटिंग को निकालने की कोशिश की तब वो एक्ट्रेस तो अजय के घर पर थी ही नहीं वाच्मेन ने जिसे देखा वो वो उसका होलोग्राम था मैंने तो बस उसके दिमाग से खेला था वाँ अनिता जी बड़िया प्लान बनाया था लेकिन हर मुझरिम अपने प्लान में कई न कई तो चुकता ही है अब जेल की सलाको के पीचे सडते बैठना सोचते बैठना कहां चुक गई थी तुम अपने इस प्लान में इसने वारोशने तो न न थी तो आप पार भी अमझर आप उन्पेड स्पिक भी बाद प्लान में और ऑख जब प्लान कि अटेम आपड सक्या। झाल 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 झाल